हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Mandeep Kumar ONO Study group में आपका स्वागत है। आशा है कि आप लोग बहुत अच्छे ही होंगे और आप लोग का दशहरा पूजा भी काफ़ी अच्छा ही गया होगा और काफ़ी आप लोग एंजॉय भी कर रहे होंगे। मैं भी आप लोग का पढ़ाई भी काफ़ी अच्छा चल रहा होगा और प्रिपरेशन भी। अभी तो आप लोग का देखा जाए तो एम टी एस का एग्ज़ाम, अभी फिर जी डी का एग्ज़ाम आने वाला है, एस बी आई पी ओ का फॉर्म भी भरा रहा है, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के फॉर्म भरा रहे हैं और एग्ज़ाम्स भी देना होगा आप लोग को। मैं आप लोग को मैथ्स, कॉम्पिटिटिव मैथ्स जो railway, banking, SSC, different competitive, one day competitive exams में आते हैं, वो आपको मैं डील कर रहा था। मैंने स्टार्टिंग परसेंटेज से आप लोग को स्टार्ट किया था कि परसेंटेज टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट होता है point, arithmetic point of view से। मैं जस्ट एक टॉपिक को कंप्लीट करके फिर मैं इसके आगे प्रॉफिट एंड लॉस पर जाऊंगा। तो सबसे पहले मैंने आप लोग को एक जस्ट इंट्रोडक्शन क्लास मैंने आप लोग को दिया था, लाइक, uh, परसेंटेज में कैसे हम लोग परसेंटेज टू फ्रैक्शन वैल्यू को फाइंड करते हैं। फिर कुछ दस पंद्रह बेसिक क्वेश्चंस भी कराए मैं आप लोग को। होप आप लोग वो सॉल्व भी किए होंगे और ख़ुद भी प्रैक्टिस कर रहे होंगे। आप लोग को प्रैक्टिस करने के लिए जो भी आप एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर बनाओ, उसमें जो भी डाउट होता है आप, आप लोग पूछ सकते हो। किसी आप टेलीग्राम ग्रुप चैनल में ऐड हो तो वहाँ पर आप क्वेश्चंस अपने आप को पूछ सकते हो, आपके लिए तुरंत ही सॉल्व किया जाएगा वो क्वेश्चंस को। सो, प्रैक्टिस तो आप लोगों को करना ही है क्योंकि मैथ्स का ये फॉर्मूला ही है, practice makes a man perfect. Maths में ये हमेशा आप याद रखो, आप जितना याद प्रैक्टिस करते हो, practice makes a man perfect. चाहे मैथ्स का बात हो चाहे रीजनिंग का बात हो, ये दोनों में प्रैक्टिस तो काफ़ी ज़्यादा ही करना होता है। लेकिन यदि हम बात करें इंग्लिश और जीएस की, वहाँ पर क्या होता है, ज़्यादातर आपको याद रखना होता है कि आप कितने सारे चीज़ को याद रखते हैं, कितने वोकैब को याद रखते हैं, वर्ड्स को याद रखते हैं। और जीएस में आपका खासकर आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स में भी काफ़ी ज़्यादा मेमोराइज करना पड़ता है। सो, मैंने आप लोग को मैथ्स परसेंटेज में दो लेक्चर, एक लेक्चर तो मैंने आप लोग का लिया था बेसिक्स आपको कैसे निकालना है वो परसेंटेज का फ्रैक्शन वैल्यू वो डील किया था। बाकी दो लेक्चर मैंने आप लोग को क्वेश्चंस करवाए। आज ये थर्ड लेक्चर है क्वेश्चंस का। अब ये थर्ड में मैंने फर्स्ट क्वेश्चन जो लिया है ये काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। इसमें आप किस मेथड से क्वेश्चंस को बनाते हैं वो आपको पता चलेगा। यदि आप इसमें मेथड्स को यदि गलत इस्तेमाल करोगे, गलत यूज करोगे, कोई भी डिफरेंट मेथड को यूज करोगे तो कम से कम दो मिनट डेढ़ मिनट जाएगा आपका। और सही मेथड इसमें आपका अप्रोच लगेगा तो आपका ये questions within thirty second forty second में भी सॉल्व होगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग।
तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन देखा जा रहा है, the monthly income of a person was thirteen thousand five hundred. एक आदमी का मंथली इनकम कितना है? तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया। And his monthly expenditure was nine thousand. Monthly expenditure कितना है? नौ हज़ार रुपया। Next year his income increase by forty percent, चौदह परसेंट से बढ़ा और अगले स-, और उसका एक्सपेंडिचर कितना इंक्रीज हुआ है? सात प्रतिशत। एक व्यक्ति का मासिक वेतन, महीने का वेतन कितना है? तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया और वो खर्च कितना करता है? नौ हज़ार रुपया। अगले वर्ष उसका वेतन चौदह प्रतिशत बढ़ जाता है और उसका खर्च भी सात प्रतिशत बढ़ जाता है। तो बचत प्रतिशत ज्ञात करें, तो उसकी बचत प्रतिशत में कितना वृद्धि हुआ, कितना इंक्रीज किया, वो ही निकालना है। अब यहाँ पर आप जो नॉर्मल डाटा गिवन है उस डाटा के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बनाओगे तो कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा बड़ा होगा। एक तो आप सोचोगे कि तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया उसका इनकम है और फिर नौ हज़ार रुपया वो खर्च कर रहा है, ये उसका इनकम है और वो ये खर्च कर रहा है, और इसमें चौदह परसेंट फिर इंक्रीज करोगे, चौदह परसेंट उसका बढ़ता है, और इसमें फिर आप सात परसेंट इंक्रीज करोगे, फिर यहाँ पे सेविंग देखोगे चार हज़ार पाँच सौ है, यहाँ पे सेविंग कितना आएगा, कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा ही, तो ये कैलकुलेट करने में काफ़ी टाइम जाएगा। तो देखा जाए क्वेश्चंस को नॉर्मल मेथड से बनाएं तो काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन जैसे ही हम इनकम और एक्सपेंडिचर जो दिया हुआ वो थोड़ा सा डाटा को हम देखेंगे कि ये किस रेशियो में है, तो इनकम और यहाँ पर एक्सपेंडिचर तेरह हज़ार ये पाँच सौ दिया हुआ है और ये है नौ हज़ार, दो जीरो से दो जीरो कट गया। अब यहाँ पे एक सौ पैंतीस और नब्बे, आप जानते हो कौ-, कौन सा टेबल में एक सौ पैंतीस और नब्बे आता है। पंद्रह का टेबल यदि हम लोग पढ़ते हैं तो पंद्रह छक नब्बे और पंद्रह नमा पैंतीस है, तो पंद्रह गुना नौ कितना होता है एक सौ पैंतीस, और पंद्रह गुना छः कितना होता है नब्बे। अब ये नौ और छः का रेशियो, मतलब एक इंसान नौ रुपया कमा रहा है तो छः रुपया क्या कर रहा है, खर्च कर रहा है। एक इंसान नौ रुपये इनकम कर रहा है, यहाँ पे रेशियो को मैंने छोटा कर दिया, वो था तेरह हज़ार पाँच सौ और नौ हज़ार को डाटा को मैंने मिनिमाइज करके और भी ये छोटा होगा तो ये बनेगा तीन और दो का रेशियो, मतलब उसका इनकम तीन है तो खर्च कितना है दो रुपया। तो इनकम कितना परसेंट बढ़ रहा है चौदह परसेंट, तीन का चौदह परसेंट निकालेंगे तो आएगा पॉइंट फोर टू, मतलब three point four two rupees उसका इनकम हो गया, नया इनकम। और खर्च कितना सात परसेंट बढ़ा रहा है तो ये बढ़कर सात दूनी चौदह, मतलब टू पॉइंट वन फोर।
स्टार्टिंग में सेविंग कितना हो रहा था उसका, एक रुपया हो रहा था, अब उसका फाइनल सेविंग कितना होगा, 1.28। पहले सेविंग उसका एक रुपया था, अब 1.28 हो गया। तो सेविंग में एक से 1.28 होना मतलब कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी होना, कहीं ना कहीं 28% हमारा सेविंग बचत बढ़ रहा है। मतलब आपके सामने जब क्वेश्चंस रहे तो ये मत सोचो कि डायरेक्टली हम लोग को बस डाटा को देखना है और बनाना स्टार्ट करना है, क्योंकि जब आप ये मेथड को फॉलो करोगे 13,500 और 9,000, 13,500 का 14% निकालना स्टार्ट करोगे तो आपका जो कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट होगा वो सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। यहाँ पे मीन हो सकता है किसी किसी का यहाँ पर दो दो मिनट भी चला जाए, लेकिन जैसे ही हम उसको रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट कर कर रेशियो को छोटा कर दिए और फिर वो आराम से प्रतिशत निकल गया कि मतलब इनिशियल सेविंग कितना एक है तो फाइनल सेविंग कितना हो गया 1.28, इसका मतलब 28% का सेविंग इंक्रीज किया, उसका बचत बढ़ा है। तो यही चीज़ हम लोग देखते हैं क्या है, क्वेश्चंस को जब हम लोग बनाते हैं, क्वेश्चंस को जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्या होता है कि हम लोग सबसे पहले ये पहचानना होता है कि कैसे क्वेश्चंस को टैकल करें। तो इसी मैं आप लोग को बस यही बेसिक कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से आप लोग को मैं बस दिखा रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। यदि आप क्वेश्चंस को सही तरीके से नहीं सॉल्व करोगे, सही मेथड से नहीं सॉल्व करोगे, तो ये इसी वजह से आप लोग का एग्जाम में ज़्यादा टाइम लगता है और यही मेन रीजन की वजह से बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चंस छूट जाते हैं। तो आप इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस रहो कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है। मैंने आपको पिछले क्लास में भी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस में मेथड में मैंने बताया कि कौन सा मेथड अप्लाई करना चाहिए। क्वेश्चंस को बनाने का दो मेथड तीन मेथड तो हर क्वेश्चंस का होता है, बट उसमें एक सबसे अच्छा मेथड होता है, उसी को एडॉप्ट करना होता है, उसी को सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करना होता है। और यदि कोई कोई क्वेश्चन हो कि नहीं उसमें उसी मेथड से बन रहा है, टाइम लगेगा ही, लाइक डिफिकल्ट क्वेश्चन जो होते हैं उसमें जब टाइम लग रहा है कि नहीं उसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बन रहा है, तब आप उस क्वेश्चन को उस मेथड से बनाओगे। बट लेकिन देखा जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 60% क्वेश्चंस के मेथड कहीं ना कहीं हम लोग चेंज करके उसको जल्दी शॉर्ट फॉर्म में उसको कन्वर्ट करके जल्दी से जल्दी बनाते हैं। और ये सब कुछ आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे आप उस चीज़ को हैंडल करते हो। तो चलो मैं आप लोग को ये तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोग को एक सबसे अच्छा क्वेश्चन मैं आप लोग को दिखाया हूँ। अब ये मैं सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ, कैसे उसको सॉल्व करेंगे। सेकंड क्वेश्चन देखा जाए, given that 10% of A income, दस प्रतिशत of A income is equal to पंद्रह प्रतिशत ऑफ बी इनकम बराबर ट्वेंटी प्रतिशत of C income. If the sum of their income is 7800 then B income is. Question आप लोग को इंग्लिश और हिंदी में दोनों में दिया गया है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ए का 10%, ए की आय का 10%, बी की आय का 15%, सी की आय का 20% के बराबर है। और यदि तीनों की आय का योग अठहत्तर सौ रुपया हो तो बताइए बी का इनकम कितना हो। तो जब भी आप डाटा को देखे हो तो आप क्वेश्चंस को कैसे अप्रोच करोगे? हो सक अब इस क्वेश्चंस को अप्रोच करने के लिए सबसे पहले तो हम ये निकालेंगे कि ए और बी और सी का रेशियो कितना है इनकम का, और टोटल इनकम दिया हुआ है। तो टोटल इनकम से बी का इनकम निकालने के लिए सबसे पहले ए को कितना भाग मिल रहा है और बी को कितना भाग मिल रहा है और सी को कितना पार्ट मिला है, ये सबसे पहले कैलकुलेट करना होगा। अब यहाँ पर हम लोग ये देख रहे हैं कि ए का दस परसेंट, ए का दस परसेंट बोलने का मतलब कहीं ना कहीं वन बाई टेन ए हो जाएगा, ए बाई टेन बराबर बी का पंद्रह प्रतिशत। अब पंद्रह प्रतिशत को जब फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे तो कहीं ना कहीं पंद्रह बटा सौ, तीन बटा बीस ये आएगा बी। पंद्रह प्रतिशत को हम लोग फ्रैक्शन वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे तो पंद्रह बटा सौ, तीन पचे पंद्रह, बीस पचे सौ, ये आपको कहीं ना कहीं माइंड में करना है। पंद्रह बटा सौ लिख कर किए और माइंड में करना, दोनों में टाइम का बचत होता है। और तीसरा में सी का बीस प्रतिशत मतलब सी बटा पाँच, एक बटा पाँच हो गया। अब यहाँ से आपको रेशियो हम आप लोग को कल ही बताए थे कि जब भी आपका गिवन हो कि टू ए बराबर थ्री बी बराबर ऐसा कुछ रहे, फोर सी रहे, इसको रेशियो में बनाना है ए बी सी के रेशियो में, तो ये जस्ट रिवर्स हो जाता है one by two, one by three और वन बाई फोर। चार तीन दो का एलसीएम यहाँ पे बारह हो गया, तो तीनों में बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये बन जाता है छः, ये बन गया चार और ये बन गया तीन, छः चार तीन का रेशियो आ गया। ये इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ही। तो इसको जल्दी से रेशियो में यहाँ पे कन्वर्ट करने के लिए ए बी सी का रेशियो निकालना हो तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, ए बी सी का रेशियो हम लोग देखेंगे, ए बी और सी का रेशियो, तो ये वन बाई टेन है तो ये टेन बन जाएगा, रेशियो ट्वेंटी बाई थ्री बन जाएगा और रेशियो फाइव हो जाएगा। अब कहीं ना कहीं बीस बटा तीन जब है, इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा तीस, तीनों में तीन से तीन से मल्टीप्लाई करें बीस और पंद्रह, तीस बीस और पंद्रह। अब यहाँ पे देखा गया है ट्वेंटी थर्टी और फाइव, बीस percent of C income, total income कितना हमारा है सेवेंटी एट हंड्रेड।
बीस तीस कितना हो गया? पचास। मतलब यहाँ पर यदि हम इसको थोड़ा सा इसको शॉर्ट में करें, देखा जाए इसको पाँच से कैंसिल आउट कर दें तो ये बन जाएगा छः पचे तीस, चार और तीन, छः चार तीन का रेशियो, मतलब ए बी सी का रेशियो कितना आ गया? छः चार। फाइनली ये निकला कितना है? छः चार तीन, मतलब ए को छः मिलेगा तो बी को चार और सी को तीन। अब छः चार तीन मतलब टोटल इनकम कितना है उसका, टोटल तीनों का इनकम का जोड़ अठहत्तर सौ, छः प्लस चार कितना हो गया? दस प्लस तीन तेरह, तेरह यूनिट का वैल्यू कितना हो गया? अठहत्तर सौ। तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया? छः सौ। अब एक यूनिट बराबर छः सौ निकालना है बी का, तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा? चौबीस सौ। चौबीस सौ हमारा आंसर। तो सब यहाँ पर इस क्वेश्चन का सबसे बड़ा मेन काम क्या है कि आप जल्दी से जल्दी रेशियो में फाइंड करना कि वो जो डाटा गिवन है उसको हम कैसे रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट करें और उसका वैल्यू कितना होगा ये देखना होता है। अब ये रेशियो जितना जल्दी आप निकाल पाएँ आपका आंसर उतना ही जल्दी आएगा। अब ये रेशियो निकालने के लिए यहाँ पे परसेंटेज वगैरह दिया हुआ है, इसलिए परसेंटेज के क्वेश्चंस में आया है। अब वो परसेंटेज का फ्रैक्शन वैल्यू आप कितना जल्दी लिखते हो, जितना जल्दी आप परसेंटेज का फ्रैक्शन वैल्यू को लिखोगे उसी पर आपका क्वेश्चंस बनेगा। सो, पढ़ाई का मेन तरीका यही होता है कि आप कुछ भी चीज़ का पढ़ाई कर रहे हो, चाहे आप मैथ्स पढ़ रहे हो, रीजनिंग पढ़ रहे हो, कुछ भी पढ़ रहे हो, उसमें आपको सही से सही मेथड को आपको खुद ही एनालाइज करना होगा। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Third number question, third question आपके स्क्रीन के ऊपर ये है, A salary is forty percent of B salary and B salary is twenty five percent more than the C salary, then C salary is how much percent more than A salary. A का जो इनकम है बी के वेतन का चालीस प्रतिशत है। ए जो है इनकम बी जितना कमा रहा है उसका चालीस प्रतिशत इनकम है, और यहाँ पर बोल रहा है बी का जो वेतन है इनकम सी के वेतन से पच्चीस प्रतिशत ज़्यादा है, और यदि सी का वेतन ए से कितना प्रतिशत अधिक है। सवाल ही काफ़ी सिंपल है। अब जब हम इसको बनाएंगे, अब ये कहाँ से स्टार्ट करेंगे, बच्चा पहले यहाँ पे कंफ्यूज होता है। वो थोड़ा सा स्टार्ट करने का तरीका को गलत यदि लिया, ए से स्टार्ट किया तो उसको टाइम ज़्यादा लगेगा और सोचना पड़ जाएगा ज़्यादा। लेकिन यदि वो पीछे से क्वेश्चंस को स्टार्ट करेगा, यहाँ से स्टार्ट करेगा और आगे की ओर आएगा, ए की तरफ आएगा, तो वो क्वेश्चन जल्दी बनेगा। लेकिन कहीं ना कहीं वो स्टार्टिंग से कोई भी बच्चा स्टार्ट करेगा तो उसको फिर टाइम थोड़ा कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो सकता है। बनेगा तो दोनों मेथड से। अब सी के बी का वेतन सी से पच्चीस प्रतिशत ज़्यादा है, इसका मतलब पच्चीस प्रतिशत बोलने का मतलब क्या होता है, एक बटा चार। यदि ये चार रुपया कमा रहा है तो ये कितना इनकम करेगा? पाँच करेगा। यदि ये चार रुपया सी इनकम कर रहा है तो बी कितना करेगा? पाँच करेगा। तो ए का इनकम, ए का वेतन बी के वेतन का चालीस प्रतिशत है। बी का वेतन है कितना? पाँच। अब पाँच का हम चालीस प्रतिशत जब निकालना स्टार्ट करेंगे तो चालीस परसेंट मतलब होता है दो बटा पाँच। तो पाँच का दो बटा पाँच निकालेंगे तो कितना होगा? दो। तो आप लोग को यहाँ दिख रहा होगा क्वेश्चंस में मैं ज़्यादा कुछ जो प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू वो लिख नहीं रहा हूँ। अब वो लिख नहीं रहा हूँ तो ये आप लोग को कन्फ्यूजन भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो मैंने पहले ही क्लास में उसको डिस्कस किया है। यदि वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो सबसे पहले वही वीडियो को देखिए, फिर आप इस वीडियो को समझ पाइएगा, क्योंकि जो मैं बेसिक चीज़ है मैं वहाँ पे डिस्कस किया हूँ और उसको पहले पहले बताया कि 40 परसेंट का वैल्यू दो बटा पाँच, सिक्सटी परसेंट का वैल्यू तीन बटा पाँच, ये सब आपको मेमोराइज रखना होगा। तभी मैं यहाँ पे ए बी सी डायरेक्ट चार पाँच और दो लिखा हूँ कि यदि सी का इनकम चार है तो बी पच्चीस परसेंट ज़्यादा कर रहा है, मतलब पाँच अर्निंग कर रहा होगा। और यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन ये है कि ए का वेतन बी के वेतन का चालीस प्रतिशत है, बी का इनकम पाँच है, उसका चालीस परसेंट निकालेंगे तो दो आएगा। क्वेश्चन क्या पूछा है कि सी का वेतन, सी का जो इनकम है ए के इनकम से कितना प्रतिशत अधिक है। आपको दिख रहा है यहाँ पे कि ए दो रुपया कमा रहा है और सी कितना चार है, इससे ज़्यादा कितना है दो। किसके रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में प्रतिशत निकालना है तो कितना सौ, ये आपको डायरेक्ट दिख रहा है कि सौ परसेंट ज़्यादा है, सौ प्रतिशत ज़्यादा है। तो आप क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपको कितना बड़ा दिख रहा है, एक तीन लाइन का यहाँ दिख रहा है, तीन लाइन दो लाइन यहाँ पे दिखा, लेकिन बनाने का आपको जो मेथड आपको यहाँ पे दिख रहा होगा बस इतना में ही सॉल्व हो रहा है, और बाकी जो प्रोसेस इसका है माइंड में। तो बस मैं अर्थमेटिक में आपको यही चीज़ सिखाना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ को माइंड में करने की कोशिश करें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा माइंड में उसको करोगे आपका टाइम सेव उतना ही होगा, चाहे वो अर्थमेटिक का कितना भी क्वेश्चन हो। जब हम एडवांस सेक्शन में भी आएंगे तो वो फॉर्मूला एडवांस सेक्शन में भी फॉलो होगा। ये नहीं कि सिर्फ अर्थमेटिक में जब क्वेश्चंस बना रहे हैं तो सिर्फ अर्थमेटिक में ही ऐसा हो रहा है, एडवांस जब हम लोग पढ़ेंगे तो एडवांस में भी ऐसा ही होगा। अब हम लोग थर्ड क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चंस की ओर। इन एन एग्जामिनेशन, एक एग्जामिनेशन में 93% स्टूडेंट्स पास हो गया है, तिरानवे प्रतिशत स्टूडेंट क्या हो गया, एग्जाम में पास कर गया है।
और 259 फेल्ड हुआ है। कितना फेल्ड हुआ है? 259, दो सौ उनसठ। The total number of a student appearing in the examination, total number मतलब 100% कितना है, मतलब 100 लोग एग्जाम दे रहा है उसमें 93 लोग पास हो गए, 7 लोग फेल हुए हैं। तो टोटल नंबर ऑफ अ स्टूडेंट निकालना है, तो हम लोग 93% स्टूडेंट पास हुआ तो फेल कितना हुआ होगा, 7%। अब ये 7% कितने के बराबर है, 259 के बराबर है। 7% का मान कितना है, 259, दो सौ उनसठ, तो 1% का मान कितना होगा, सत्या इक्कीस और सत सत्ते उनचास, सैंतीस बार में कटेगा। तो 1% का वैल्यू हो गया 37, तो 100% का वैल्यू कितना होगा, total number of student 100% होगा, तो टोटल कितना हो जाएगा 3700। क्वेश्चन में कुछ भी पूछा जा सकता था, क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता कितने स्टूडेंट पास हुए हैं, तो 37 इंटू 93 आंसर हो जाता। तो यहाँ पे लेकिन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट पूछा, इसलिए मैंने 100% का वैल्यू निकाला और वो आ गया 3700। तो टोटल एग्जामिनेशन कितने स्टूडेंट अपीयर हुए एग्जाम में, 3700। ये आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले, फिफ्थ में ये आप देख सकते हो, पहले आप खुद भी ट्राई कर सकते हो इसको। मैं आप लोग को जस्ट 10 सेकेंड 20 सेकेंड आप लोग को टाइम दे रहा हूँ, आप खुद से सोचो कि कैसे इस क्वेश्चन को बनाएंगे। What is to be added in 15% of 160 so that the sum may be equal to 25% of 60? बोल रहा है कि 15% जो है 160 का 15% में क्या जोड़े कि वो बन जाए 240 का 25%। क्वेश्चन लैंग्वेज में था, हम उसको बस एक लाइन में लिखे, बस एक तरीका में लिख दिए। ये एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन हो गया। तो लैंग्वेज का क्वेश्चन और इसमें अंतर यही है कि वो जो लैंग्वेज 4 लाइन जो दिया हुआ है, बस आप उसको पढ़ें और पेपर पर एक लाइन में कैसे उसको उतारे पूरे डाटा के साथ, वही मैटर रखता है। वो जितना जल्दी लोग उतारा और जितना जल्दी लोग क्वेश्चन को समझा, और क्वेश्चन समझने के लिए भी आपको क्वेश्चंस अच्छे तरीके से पढ़ा होना चाहिए। क्वेश्चंस बार बार, मतलब आप हैबिचुएट जब हो जाते हैं, जब आप टाइम एंड वर्क बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के क्वेश्चन बनाते हैं, तो वहाँ पे आप हैबिचुएट हो जाते हैं कि क्वेश्चंस में आपको पूरा पढ़ना नहीं होता है, अर्थमेटिक में खासकर, क्योंकि आप देख रहे हो कि कोई भी चैप्टर बनाते हो, चाहे परसेंटेज हो, टाइम एंड वर्क हो, उसमें लिमिटेड ही टाइप का क्वेश्चन होता है, बीस तरह का, पच्चीस तरह का, और उसी टाइप को वो बस घुमाता है। अब उसी टाइप में जब वो घुमाएगा तो आप क्वेश्चंस के टाइप को ना पढ़कर क्वेश्चन में क्या डाटा गिवन है उसको बस हम लोग पेपर पे लिखते हैं और सॉल्व करते हैं। और ये हैबिट धीरे धीरे लोग बच्चे डेवलप कर लेते हैं, और वो डेवलप आप लोग को भी करना ही होगा, तभी आप क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी कर पाओगे। ऐसा नहीं कि हो चार लाइन का क्वेश्चन गिवन हो, अब चार लाइन पूरा का पूरा पढ़ ही हो रहे हो। पार्टनरशिप में तो और बड़ा भी क्वेश्चन रहता है, तो उसमें आपको कुछ नहीं, ए बी सी का रेशियो देखना होता है कि उसमें प्रॉफिट का जो परसेंटेज रेशियो कैसे डिवाइड होगा, तो बस टाइम और कैपिटल को मल्टीप्लाई करना होता है। अब कितना कैपिटल ए का दिया हुआ, कितना टाइम के लिए पैसा इन्वेस्ट किया, वो बस उसमें मल्टीप्लाई करना रहता है। तो वो चीज़ आप लोग को ध्यान देना होगा कि कैसे वो चीज़ को हम लोग देख रहे हैं। अब वो कितना चार चार लाइन गिवन है, बस उसमें हम ये देखेंगे कि ए का डाटा कितना है, बी का डाटा क्या है और सी का डाटा क्या है। टाइम एंड वर्क में भी वैसे ही सवाल रहेगा कि ए बीस दिन में काम कंप्लीट करता है, बी तीस दिन में काम कंप्लीट करता है, और वो दोनों कितने दिन में वर्क कर रहा है, तो आप बीस और तीस डायरेक्ट सोचो बस। वहां पर भी चार चार लाइन के क्वेश्चंस रहेंगे, बट वहां पे आपको बस ये देखना होगा कि ए का डाटा क्या है, ए प्लस बी का डाटा क्या गिवन है, और जल्दी से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्वेश्चंस को आप जितना टाइम लगा के पढ़ते हो और जितना टाइम उसको समझने में लगाओगे, टाइम वहां पे ज़्यादा वेस्ट होता है, और सेकंड टाइम वेस्ट होता है कैलकुलेशन पे। तो ये दो चीज़ पे आपको थोड़ा सा वर्क करना होगा। अब यहाँ पे पंद्रह प्रतिशत ऑफ एक सौ साठ को देखा जाए कि कैसे इसको जल्दी कर हटाएंगे, तो प्रतिशत हटाने के लिए क्या करेंगे, सौ से भाग ही देंगे, और कोई उपाय है नहीं। जीरो से जीरो कट गया, तीन पचे पंद्रह, दो पचे दस, आठ बार में, मतलब ये आ गया चौबीस। चौबीस में क्या जोड़ें, पच्चीस परसेंट, मतलब ये डायरेक्ट हम लोग जानते हैं कि एक बटा चार होता है, और ये कैंसिल आउट करेंगे तो साठ आएगा। पच्चीस में क्या जोड़, चौबीस में क्या जोड़ें कि साठ बन जाए, तो चौबीस में आप ऑब्वियस की जानते हो कि छत्तीस ही जोड़ेंगे तभी साठ बनेगा, और कुछ नहीं जोड़ाएगा इसमें। तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया, थर्टी सिक्स। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक एग्जाम, एक एग्जाम हो रहा है, एक एग्जामिनेशन में A got पच्चीस percent marks more than B और B got ten percent less than C, C got twenty five percent more than D, D पाया है तीन सौ बीस। क्वेश्चन दोनों में दिया हुआ चार चार लाइन का क्वेश्चन है। ए को बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिला, बी को सी से दस प्रतिशत कम अंक मिला है, सी को डी से पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त हुआ है, डी को पाँच सौ में तीन सौ बीस अंक मिला है। मतलब चार लोग परीक्षा देने वाले हैं, एक है ए है और एक बी भी है और एक सी भी है और एक डी भी है। सबके लिए निर्धारित अंक पाँच सौ का होता है, लेकिन हम लोग जैसे टेंथ बोर्ड का एग्जाम देते हैं वहाँ पे पाँच सौ मार्क्स का टोटल एग्जाम होता है, तो सबके लिए टोटल मार्क्स तो सेम है पाँच सौ।
लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये बता दिया है कि ए को बी से 25 प्रतिशत ज़्यादा मिला है, बी को सी से 10 प्रतिशत कम मिला है, सी को डी से 25 परसेंट ज़्यादा मिला है और डी को कितना मिला है ये भी बता दिया है। और ये जैसा क्वेश्चन सेट किया हुआ है, यहाँ पे यदि बच्चे मेथड सही नहीं अप्लाई करेंगे, जहाँ वो ए से चलना चालू करेंगे और डी की ओर जाने की कोशिश करेंगे, उनका टाइम ज़्यादा लगेगा। अब क्वेश्चंस को ये क्वेश्चन बनाने का दो तीन मेथड है, अब है भी, और लोग बनाते भी हैं, बहुत सारे लोग गलती करेंगे इसमें। बहुत सारे लोग ए से जाएंगे, बी पे बढ़ाएंगे, फिर सी पे करेंगे, फिर डी पे। बहुत सारे लोग डी से जाएंगे, कहीं ना कहीं वो एज्यूम करते ही हैं कुछ ना कुछ। लेकिन इसमें सबसे बेस्ट में क्या, सबसे अच्छा इसमें क्या रहेगा कि डी का अंक गिवन कितना है, 320। अंक वाइज ही चलेंगे। डी को कितना मिला, 320 नंबर। अब जब डी को 320 नंबर मिला है, बोल रहा है कि सी डी से 25 प्रतिशत ज़्यादा नंबर पाता है, तो 320 का 25 प्रतिशत आप निकालिएगा तो आएगा 80। तो जब 320 में 80 जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 400, मतलब सी को कहीं ना कहीं 400 मिला है। अब सेकेंड लाइन पढ़ते हैं, B got 10% less than C. B जो है सी से 10% कम पाया है, ये इससे 25% ज़्यादा पाया है। अब ये बी जो है सी से 10% कम पाया है, तो ये कितना होगा, 360। अब फर्स्ट लाइन अब पढ़ेंगे, यही मैटर रखता है। बच जनरली क्या है कि क्वेश्चन में बच्चे स्टार्टिंग से चलते हैं, वो चलेंगे ए से बी से, लेकिन यहाँ पे चलना था पीछे से, पीछे से चलेंगे तभी जल्दी बनेगा। लेकिन मैक्सिमम बच्चे आपको दिखेगा 90% एग्जाम में बच्चे, हम लोग मोस्टली हम लोग फर्स्ट ही चलते हैं, लेकिन आपको ये धीरे धीरे जब क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि कहाँ पे कैसे चलना है। कभी कभी बीच से भी चलना पड़ सकता है, कभी कभी ऑप्शन से भी चलना पड़ सकता है, कभी कभी जनरली ऊपर से ही चलते हैं लोग। मैं तो जैसे क्वेश्चन गिवन है स्टार्टिंग से ही, लेकिन ये क्वेश्चन में देखा जा रहा है कि नहीं, जो लास्ट डाटा है वहाँ से चलना है, यहाँ जाना है, फिर यहाँ जाना है, फिर यहाँ, फिर तब यहाँ। यही मैटर, और कुछ डिफरेंस नहीं है कि कौन से क्वेश्चन में क्या तरीका अप्लाई करना है। हर क्वेश्चन का एक तरीका नहीं हो सकता है, चाहे वो कुछ भी बना रहे हो। अब ये हम पार्टिकुलर नहीं बोल सकते हैं कि इस क्वेश्चन में यही शॉर्ट ट्रिक है, और ट्रिक विक तो कभी याद भी मत करना। जहां ट्रिक विक याद करना चालू किए, क्योंकि एक ट्रिक कुछ पार्टिकुलर क्वेश्चंस के लिए अप्लाई होते हैं। मेथड करो, स्टेप जंप करो, ये जंप करना सीखना स्टार्ट कर दो, वो अपने आप ट्रिक बन जाएगा। और ट्रिक वगैरह नेक्स्ट में 360 दिया हुआ है कितना, बी का, A got 25% more marks than B, तो बी से हमारा 25% इंक्रीज करेंगे तो 360 का जब 25% निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा 90, और 360 में जब हम 90 को ऐड करेंगे तो ये बनेगा 450।
क्वेश्चन आराम से चार लाइन का यहाँ क्वेश्चन है और बना जब हम रहे तो एक लाइन में बन रहा है, just because of the fifty percent काम हम लोग माइंड में किए तभी हो रहा है। बस ये इसका सॉल्यूशन है। अब ये सॉल्यूशन हम कहीं बुक में भी नहीं लिखा जा सकता है, क्योंकि वहाँ पर भी डिटेल्स में आपको थोड़ा सा तो लिखना पड़ेगा और स्टूडेंट को समझने के लिए। तो ये खुद ही डेवलप करना होता है और हर क्वेश्चंस आपको मैथ्स में ऐसे ऐसे बहुत सारे तरीके डेवलप करने पड़ेंगे। और ये भी हो सकता है वो मैंने आपको जो बताया है कि किस क्वेश्चन में क्या मेथड अप्लाई करना है, वो आपको धीरे धीरे डेवलप होगा जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे। पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, एटलीस्ट एसएससी का प्रिपेयर कर रहे हो तो मिनिमम दस पंद्रह हज़ार क्वेश्चन तो बनाना ही चाहिए ओवरऑल मैथ्स में। रेलवे में थोड़ा कम अज्यूम कर सकते हो, बैंकिंग में आपको सिंप्लीफिकेशन ही दो तीन हज़ार सॉल्व करना होता है, तभी आपका फुल प्रैक्टिस होता है। तो यही सारा चीज़ मैटर रखता है बहुत कि आप कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो। ऐसा नहीं कि बस आए एक बार हम सीख लिए आर एस अग्रवाल बनाना। आर एस अग्रवाल में मुश्किल से कुछ नहीं पंद्रह सौ क्वेश्चन है। पहले के ज़माना में लोग बनाते थे इसको, इसी से एग्ज़ाम पास करते, अब नहीं है ये। अब इसका बच्चा ये जो इसमें एक्सपर्ट भी होगा वो भी नहीं चल पाएगा मार्केट में, क्योंकि इसमें एक limited question, limited type, limited method, आज टाइमिंग का बहुत बड़ा रोल प्ले हो गया है। तो वो टाइमिंग को बीट करने के लिए आपको कुछ ना कुछ एडवांस होना पड़ेगा, नहीं तो बहुत सारे पढ़े हुए हैं लोग कर रहे हैं इस तरह से। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चले। सातवां नंबर क्वेश्चन, सबसे पहले आप खुद ही देख लो कैसे बनेगा, आप स्टार्ट खुद से भी करो। B is two third of the sum of six percent of A and eight percent of B. B जो है, बी बोल रहा है कि दो संख्या ए तथा बी भी इस प्रकार है कि ए के पाँच प्रतिशत तथा बी के चार प्रतिशत का योग ए के छः प्रतिशत और बी के आठ प्रतिशत के योग के बराबर है। इसमें देखो डाटा चेंज हो गया है जी, हिंदी में अलग है, इंग्लिश में अलग है, कुछ हुआ है क्या, देख लेते हैं। B is two third of the sum of six प्रतिशत of A and eight percent of B. B क्या है, दो बटा तीन है, six percent of A plus eight percent of B. ऐसा तो नहीं होगा कि इधर परसेंटेज हो बी की तरफ परसेंटेज नहीं हो, ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो हिंदी में क्या गिवन है, ए के पाँच प्रतिशत तथा बी के चार प्रतिशत का योग, मतलब five percent of A plus four percent of B का मान कितना है, ए के छः प्रतिशत और बी के आठ परसेंट का योग का दो बटा तीन है। ये हिंदी में क्वेश्चन यहाँ सही है, यहाँ पे इंग्लिश में थोड़ा सा छूट गया होगा। ए के छः percent, six percent of A और एट परसेंट ऑफ बी का योग का दो बटा तीन है। अब जैसे कि यहाँ क्वेश्चन दिए हैं ऐसा, पहले तो हम इसको एक सिंप्लीफिकेशन के फॉर्म में लिखें। अब बच्चे इसमें क्या क्या प्रतिशत हटाएंगे, काटेंगे, पीटेंगे, क्या करेंगे, कुछ नहीं, डायरेक्ट प्रतिशत दोनों तरफ है सब में, हटा दो बस। इसमें ऐसे भी इसको लिख सकते हैं हम राइट साइड करके कि five A plus four B बराबर दो बटा तीन of six A plus eight B. प्रतिशत हटा दिए दोनों तरफ, क्योंकि सौ से भाग देंगे दोनों तरफ कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ से अब इसको मल्टीप्लाई करने का तरीका आप सीखो, ऐसा नहीं कि अब इसको गुना एक तरफ कर रहे हैं इसको, यहाँ पाँच या पंद्रह ए होगा कि नहीं, और इधर छः दूनी बारह ए, तो पंद्रह में से बारह ए गया तो तीन ए बचेगा लेफ्ट साइड, पाँच या पंद्रह छः दूनी बारह। तो यही होता है कि आप एक स्टेप ऐसा नहीं कि गुना करके एक स्टेप लिख रहा है फिर घटा रहा है। क्वेश्चन जब बनाओगे तो आठ स्टेप तो होगा ही, छः स्टेप तो होगा ही, उसको तीन स्टेप में करना होता है, दो स्टेप में करना होता है, मिनिमम तीन तो जाएगा, दो तो जाएगा, उतना तो करना ही चाहिए। लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं कि अब हम लिख रहे हैं चार तिया बारह भी हो गया और आठ दूनी सोलह भी हो गया, तो सोलह बी में बारह भी गया तो बचा चार बी, तो यहाँ से ए और बी का रेशियो दिख रहा है चार बटा तीन। तो यही सारे चीज़ है। ये इंग्लिश में थोड़ा सा डाटा मिसिंग था, इस वजह से ये क्वेश्चन इस तरह से हो रहा था, बट हिंदी में ये पूरा दिया हुआ है। तो क्वेश्चंस को आप देखो और स्टेप, मैं बस आप लोग को बेसिकली कुछ नहीं, स्टेप जंप करना ही सिखा रहा हूँ, और अर्थमेटिक में फुल्ली यही होता है और एडवांस में भी होता है। एडवांस में थोड़ा बहुत फॉर्मूला का बेसिक जरूरत पड़ता है, चाहे मेंसुरेशन हो, अलजेब्रा हो, ट्रिगो हो, जहाँ पे भी। Next question, price of the sugar increase by twenty percent, how much percent should consumption sugar reduce, the expenditure does not change. बोल रहा है कि चीनी का दाम बीस प्रतिशत बढ़ गया है, तो खपत में कितना प्रतिशत का कम करना होगा कि खर्च अपरिवर्तित रहे। तो इस क्वेश्चन को मैं समझाने के लिए आपको थोड़ा सा एक बेसिक चीज भी समझाता हूं और फिर बताऊंगा कैसे इसको जल्दी भी बनाते हैं अलग तरीके से। मान लेते हैं कि चीनी का पर केजी दाम दस रुपया है और हम दस केजी चीनी खरीद रहे हैं। एक केजी का दाम कितना, तो सौ कितना लग रहा है हमको, हंड्रेड रुपीज। खर्च कितना कर रहे हैं, दस रुपया पर केजी चीनी है, दस केजी खरीदे कितना लगा, सौ रुपया। क्वेश्चन क्या बोला, बीस प्रतिशत चीनी का दाम बढ़ गया, तो चीनी का दाम हम कितना बढ़ाएं, बीस प्रतिशत। तो चीनी का दाम अब कितना हो गया, बारह रुपये हो गया कि नहीं। अब ये कितना केजी खरीदेंगे कि अभी भी दाम सौ ही रहे, हमको सौ ही रुपया, मेरे पास कैपेसिटी पहले भी सौ रुपया था और अभी भी सौ रुपया रखना है। खर्च हम अपना नहीं बढ़ाएंगे, कंजम्पशन कम कर लेंगे। पहले दस केजी खा रहे थे चीनी, अब उसी चीनी को हम थोड़ा कम यूज करेंगे।
अब कितना कम यूज करेंगे यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ पे जो व्हाट जो आ रहा है ये इसका वैल्यू कितना है, तो यहाँ पे कुछ भी वैल्यू जंप करेंगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, सौ बटा बारह कंजम्पशन, सौ बटा बारह का मतलब हो गया पच्चीस बटा तीन के जी, मतलब पहले दस के जी चीनी यूज हो रहा था, अब पच्चीस बटा तीन हो रहा, आठ पूर्णांक एक बटा तीन ही के जी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं कंजम्पशन में क्या हुआ, कमी हुआ। अब कितना प्रतिशत कमा, दस में पच्चीस बटा तीन को माइनस करेंगे, दस माइनस पच्चीस बटा तीन, तो ये हो गया दस या तीस में से पच्चीस गया पाँच बटा तीन के जी, पाँच बटा तीन के जी का कमी हुआ। और कितना प्रतिशत का कमी हुआ ये निकालने के लिए पाँच बटा तीन, ओरिजिनल कंजम्पशन कितना है दस, प्रतिशत निकालना है तो क्या करेंगे सौ, पाँच दूनी दस, अब एक बटा छः आ रहा है और एक बटा छः का वैल्यू हम पहले क्लास में रटवाए सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, मतलब चीनी का कंजम्पशन सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत कमी होगा। मैं आप लोग को बस ये एक बेसिक सा चीज़ इसलिए बता रहा था ताकि आप इस तरह के क्वेश्चंस के मेथड को समझो क्या होता है। अब इसके हम ट्रिक पे आएंगे कि कैसे इसको जल्दी सॉल्व करते हैं विद इन वन लाइन, मतलब हाफ लाइन में ही, कुछ करना ही नहीं है। ये तो बस एक तरीका था कि जब आप पहले पढ़ते थे कि हाँ ये दिख रहा है कि हाँ कमी तो करना ही पड़ता है। अब यहाँ पे दाम क्या हो, बीस प्रतिशत बढ़ा, बीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा पाँच, मतलब प्राइस कहीं ना कहीं पाँच से छः हो गया, प्राइस हमारा पाँच से छः हो गया, तो कंजम्पशन कहीं ना कहीं रिड्यूस करना पड़ेगा। कितना कम करना पड़ेगा, एक कितना में, छः में, तो एक बटा छः का मतलब क्या हो गया, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। सवाल वही है, एक मेथड ये है कि हम दम सोचे बढ़िया से, लेकिन इसको तो अप्लाई नहीं करते, बस समझने के लिए मैं आप लोग को बताया, तरीका बस यही है। ये ये जो आप इतना दिख रहा है इसी में ये क्वेश्चन फिनिश्ड है। तो सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंने आप लोग को सक्सेसिव इंक्रीज और सक्सेसिव डिक्रीज का फॉर्मूला भी बताया था, x plus y plus x y by hundred. अब यदि कोई भी चीज़ बढ़ेगा तो पॉजिटिव लेंगे, घटेगा तो निगेटिव लेंगे। यहाँ बोला क्या है, किताब का दाम पच्चीस प्रतिशत घटाएं पहले, मतलब x का वैल्यू माइनस पच्चीस में जाएगा और बीस प्रतिशत बढ़ा, y का वैल्यू प्लस बीस में जाएगा। तो जब इसको हम लेकर सॉल्व करेंगे यहाँ पे तो माइनस पच्चीस प्लस बीस प्लस माइनस पच्चीस इंटू बीस बाई सौ, तो ये कितना होगा, पच्चीस चौको सौ, चार पचे बीस, माइनस पाँच और माइनस पाँच और माइनस पाँच करेंगे तो कितना आ गया, माइनस दस, मतलब कहीं ना कहीं टेन परसेंट का डिक्रीज होगा।
एक बेसिक सा जो यूज है इस फॉर्मूला को भी याद रख सकते हो, नहीं तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी सॉल्व किया जा सकता था कि मान लेते हैं कि शुरू में दाम उसका सौ रुपया है तो सौ से पच्चीस प्रतिशत कम करेंगे, पच्चीस परसेंट डिक्रीज होगा तो ये दाम हो जाएगा पचहत्तर, और पचहत्तर में फिर से बीस परसेंट बढ़ा देंगे तो पचहत्तर का बीस परसेंट होता है पंद्रह, मतलब कहीं ना कहीं ये हो जाएगा नब्बे रुपये इसका दाम। शुरुआत तो ओवरऑल चेंजेस कितना आया, दस परसेंट का डिक्रीज हुआ कि नहीं, उससे जल्दी ये हो जाता है। ये तो आपको पच्चीस और बीस का डाटा आसान मिल रहा है तो जल्दी कर लें, लेकिन डाटा डिफिकल्ट मिलेगा तब फिर आपको ये सॉल्व करना होगा। लेकिन और जब हम एक और तरीका बताएंगे आगे कि जब और इंटीजर में ना हो, ये तो इंटीजर में है तब ये भी आसान हो रहा है, ये भी फेल्ड होगा मेथड। जब वो डाटा सोलह दो बटा तीन और साढ़े बारह मिलना चालू होगा ना, तो जब आप यहाँ पे एक्स और वाई भी लगा रहे हो, इसको भी हम ये प्रूफ करके दिखाएंगे कि उस टाइम ये भी नहीं लगा सकते। सब कुछ अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हमको कब ये अप्लाई करना है, कब ये अप्लाई करना है और कब फ्रैक्शन वैल्यू वाला लेकर अप्लाई करना है। हम जब किसी को बोल देंगे कि भैया साढ़े बारह प्रतिशत एक बार बढ़ रहा है और फिर ग्यारह पूर्णांक एक प्रतिशत नौ परसेंट भी बढ़ रहा है, बताइए ओवरऑल कितना बढ़ा है। अब यहाँ पे आप ई मेथड को लेके बनाइएगा ना, एक्स वाई मान के जो हम बताएं अभी, वो भी फेल हो जाएगा, बनेगा दो मिनट लेगा। लेकिन जैसे ही इसमें आप सोचेंगे साढ़े बारह पर आठ से नौ हो गया और ये नौ से कहीं ना कहीं दस हो गया, नौ से नौ कैंसिल, चार से पाँच, तो दिख रहा है कि चार से पाँच होना मतलब पच्चीस प्रतिशत की बढ़ोतरी। इसका ओवरऑल आंसर आएगा पच्चीस परसेंट। चार से पाँच होना मतलब पच्चीस परसेंट का बढ़ोतरी, क्योंकि साढ़े बारह और ग्यारह पॉइंट एक बटा नौ प्रतिशत डाटा यहाँ पर रखिएगा और जोड़ घटाव करिएगा, जो भी करना होगा जोड़ना होगा, वो आपको टाइम लगेगा ही। इसलिए क्या होता है कि उस टाइम में हम लोग उसका फ्रैक्शन वैल्यू को यूज करके जल्दी से बनाते हैं। उस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा। अब ये आप लोग का लास्ट क्वेश्चन, A exceed B by sixty percent and B is less than C by twenty percent, then A ratio C is. तीनों दिया हुआ ए बी से साठ प्रतिशत अधिक है, बी सी से बीस प्रतिशत कम है, तो ए और सी का रेशियो का मान क्या होगा। तो तीनों का बस आप ऐसा लिख दो ए बी और सी। तो सबसे लास्ट में जाएंगे क्योंकि हम लोग को जब ए बी सी में लिखना होता है और इसका कुछ कंडीशन दिया होता है, पीछे से ही चलना चाहिए क्योंकि सी का वैल्यू से क्या रिलेशन है बी का। तो सी बी से बीस परसेंट कम है तो ये सौ है, तो ये कहीं ना कहीं अस्सी है, या तो पाँच है तो चार है, ये भी मान सकते थे। और जो तुम्हारा ए है बी से साठ प्रतिशत अधिक है, एट्टी का सिक्सटी परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, आठ छः अड़तालीस। एट्टी का यहाँ से इसको साठ परसेंट हम यदि इंक्रीज करवाएंगे सिक्सटी परसेंट, तो ये फोर्टी एट बढ़ा देंगे इसमें तो ये हुआ जाएगा वन ट्वेंटी एट। अब ये वन ट्वेंटी एट ए और सी का रेशियो पूछा है, ए और सी का रेशियो, तो एक सौ बत्तीस और सौ में जब निकालेंगे रेशियो, एक सौ अट्ठाईस है ये, एक सौ बत्तीस नहीं, एक सौ अट्ठाईस और सौ का रेशियो आएगा। तो यहाँ पे हम लोग को जब ये सब क्वेश्चंस होता है थोड़ा डाटा भी देखना चाहिए कि यहाँ पच्चीस और अट्ठाईस, ये तो हो नहीं सकता, ये छोटा ही बड़ा है, तो यहाँ बत्तीस और पच्चीस में होने का चांसेस है। चार से डिडक्ट करेंगे तो ये बत्तीस बार में कटेगा और ये पच्चीस बार में कटेगा। तो जब आप कैलकुलेशन भी करते हैं तो थोड़ा ऑप्शन को देखते हुए करना चाहिए कि कैसे ये क्वेश्चन जल्दी कैलकुलेट भी हो जाए। तो आज मैं आप लोग को बस यहीं तक रखता हूँ और मैं आप लोग को कैसे क्वेश्चंस को बनाने का तरीका, मैथड सब कुछ ये बताया कि आप क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करो। आप खुद भी प्रैक्टिस आप लोग को करना होगा। मैं परसेंटेज में ओवरऑल सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस क्वेश्चन जितना भी कराऊँ आप लोग को तीन सौ तो मिनिमम करना ही पड़ेगा, थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड मिनिमम आपको, तभी आप इस चीज़ में हैबिचुएट हो पाओगे और ओवरऑल आपका एक एक्सपर्टनेस बढ़ जाएगा कि हाँ आप परसेंटेज का आपका कोई भी क्वेश्चन आएगा आप इजीली टैकल कर पाओगे। चलो आप लोग को मैं मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास, आज यहीं तक एंड करता हूँ।